हेलो दोस्तों, मैं अंजलि एक नया वीडियो लेके आई हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं एडवेंचर जॉनरे की मूवी सीरीज descendants के बारे में, जिस पर 3 मूवीज आ चुकी है। पर आज हम बात करेंगे इसकी फर्स्ट मूवी जो 2015 में आई थी उसके बारे में। तो कहानी की शुरुआत होती है 20 साल पहले, जब Beauty and the Beast story की बेल और बीस्ट की शादी हो जाती है। बीस्ट सारे किंगडम को यूनाइट करता है और खुद को यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ ऑरेडॉन का किंग इलेक्ट कर लेता है और सारे विलन्स और साइड किक को आइल ऑफ लॉस्ट में भेज देता है और वहाँ एक मैजिकल बैरियर लगा देता है ताकि वो लोग वहीं रहें। अब वहाँ ना कोई मैजिक है, ना वाईफाई है और ना ही बाहर जाने का कोई रास्ता। बेल और बीस्ट का बेटा बेन 16 साल का हो गया है और किंग बनने वाला है, इसलिए वो डिसाइड करता है कि पहला रूल वो ये बदलेगा कि आइल ऑफ लॉस्ट के बच्चों को यहाँ आने का मौका देगा। पर एकदम से सारे बच्चों को लाना पॉसिबल नहीं था क्योंकि कहीं ना कहीं वो सभी विलन्स के बच्चे हैं। इसलिए वो 4 स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करता है ये मौका देने के लिए। cruella का बेटा carlos, jafar का बेटा jay, evil queen की बेटी evie और maleficent की बेटी mal. बीस्ट बहुत गुस्सा होता है कि सबसे बुरे क्रिमिनल्स के बच्चों को ही उसने सिलेक्ट किया है, पर बेन उन्हें कहता है कि माँ बाप के इविल होने के कारण बच्चों को सज़ा क्यों दी जा रही है, वो भी नॉर्मल लाइफ डिजर्व करते हैं। और पिता को रियलाइज़ हो जाता है और वो रेडी हो जाते हैं। पर आइल ऑफ लॉस्ट में चारों का जब इंट्रोडक्शन होता है तो ये क्लियर हो जाता है कि वो चारों इनोसेंट तो बिल्कुल ही नहीं थे। वो सबको परेशान करते हैं और मीन होते हैं। maleficent आती है जो मेरे व्यू में तो ओरिजिनल स्टोरी में विलन नहीं थी, पर यहाँ उसे एक्चुअली विलन दिखाया गया है। वो ट्रूली इविल होती है और अपनी बेटी को भी वैसा ही सिखाती है और वो चाहती थी कि वो वर्ल्ड डोमिनेशन करे, इसलिए वो उन चारों को एराडॉन जाने का कहती है क्योंकि वो चारों ही एराडॉन नहीं जाना चाहते थे। maleficent अपनी बेटी mal और बाकी तीनों को कहती है कि वो ऑराडॉन जाएं और फेरी गॉड मदर से मिलकर उसकी वॉन्ड लेकर आ जाएं। evil queen evie को कहती है कि एक प्रिंस ढूंढकर उसे पटाना और क्वींस विंग पहुंचना जहां बहुत सारे मिरर्स हों। cruella ने carlos को थोड़ा डरपोक सा बना रखा था और वो उसको वहां भेजने के खिलाफ थी। उसने खासकर उसे कुत्तों के खिलाफ ही डरा रखा था और वो बस ऐसा इसलिए चाहती थी क्योंकि carlos उसके सारे काम करता था। और jafar भी jay को भेजना नहीं चाहता था क्योंकि jafar खुद चोर था, उसने jay को भी चोर बना दिया था और jay उसके लिए सामान चुरा चुरा करके लाता था। maleficent और evil queen स्पेल बुक निकाल देती हैं जो आइल ऑफ लॉस्ट में काम नहीं करता था मैजिक बैंड होने के कारण, पर ऑराडॉन में करता। अल्टीमेटली इस उम्मीद में कि बच्चे वॉन्ड, पपी, गोल्ड और प्रिंस घर ले आएंगे, चारों को एराडॉन भेज दिया जाता है। और मैजिकल ब्रिज को क्रॉस करते हुए और carlos और jay आपस में चॉकलेट के लिए लड़ते हुए एराडॉन प्रेप स्कूल पहुंचते हैं, जहां बाकी लोग और फेरी गॉड मदर उनका welcome करते हैं, जो कि वहां की हेडमिस्ट्रेस भी थी। इसके अलावा वहाँ बेन था, जिसको देखते ही evie को लगता है कि यही वो प्रिंस है जो उसका होगा, पर उसकी ऑलरेडी गर्लफ्रेंड होती है अरोरा की बेटी ऑड्रे। बेन और अरोरा सबको स्कूल घुमाने वाले थे। बेन को mal में इंटरेस्ट आने लगता है, जबकि डोग जो कि 7 ड्वार्फ में से एक डोपी का बेटा था, उसे evie में इंटरेस्ट आने लगता है। उन्हें अपने डॉम भेजा जाता है evie को फूलों भरा रूम बहुत पसंद आता है पर mal को नहीं। पर लड़कों को अपना रूम बहुत पसंद आता है क्योंकि वहाँ गेमिंग कंसोल होता है। पर mal पूरा फोकस वॉन्ड लेने पर ही लगाना चाहती थी, इसलिए वो मैजिक मिरर से लोकेशन का पता करते हैं कि वॉन्ड कहाँ रखा है। उन्हें पता चलता है कि वॉन्ड म्यूजियम में रखा है, उनके स्कूल से 2.3 माइल्स की दूरी पर। वो फटाफट स्कूल से निकलते हैं, हालांकि 8 बजे के बाद उन्हें बाहर घूमना अलाउड नहीं था। वो म्यूजियम पहुंचते हैं और स्पेल बुक का यूज करके सिक्योरिटी गार्ड को सुला देते हैं और वॉन्ड को ढूंढ लेते हैं। पर ऑब्वियसली वॉन्ड मैजिक से प्रोटेक्टेड था और jay जैसे ही उसे छूने की कोशिश करता है उसे झटका लग जाता है और अलार्म बजने लगता है। सिक्योरिटी वाला जाग जाता है और सब वहां से भागते हैं और किसी तरह बचकर वहां से निकल जाते हैं। नेक्स्ट डे उनकी पहली क्लास होनी थी, जहां हेडमिस्ट्रेस उन्हें बेसिक्स ऑफ गुडनेस सिखाती है, जहां उसकी बेटी जेन आती है जो काफ़ी लो सेल्फ कॉन्फिडेंस वाली होती है। स्पोर्ट्स का पीरियड होता है, jay सबको मारने में लगा रहता है जो कि गेम का ही पार्ट होता है और सारे ऑब्स्टेकल से बचता हुआ गोल कर देता है। ऑड्रे को छोड़कर सब लड़कियां उसके लिए चीयर करती हैं, यहाँ तक कि कोच भी बहुत इंप्रेस हो जाते हैं। बेन मर्ल से बात करता है पर mal को ज्यादा अच्छा आइडिया आता है। वो जेन से आकर मिलती है। जेन उसके बाल की तारीफ करती है, इसलिए mal स्पेल से उसकी हेयर स्टाइल बदल देती है। जेन जो कि हर कुछ बदलवाना चाहती थी, अपनी नाक को भी चेंज करने का कहती है, पर mal कहती है कि इस स्पेल बुक से ये स्पेल काम नहीं करेगा, इसके लिए उसे वॉन्ड चाहिए। जेन ये कहती है कि अब कोई भी वॉन्ड का यूज नहीं करता, पर mal उसका ब्रेन वॉश करती है कि फेरी गॉड मदर सिंड्रेला जो कि उसकी अपनी बेटी नहीं थी उसे सुंदर बना सकती है, तो अपनी खुद की बेटी की हेल्प क्यों नहीं कर सकती। इसलिए वो पपी फेस बनाकर सुंदर बनने की बात कहे और जब उसकी मॉम वॉन्ड लेकर आए तो वो mal को भी बुला ले। वहाँ evie केमिस्ट्री की क्लास में चैड से इम्प्रेस होती है जो कि प्रिंस चार्मिंग और सिंड्रेला का बेटा होता है, पर स्टूपिड सा होता है। पर टीचर evie से सिल्वर का एटॉमिक वेट पूछते हैं जो उसे ऑब्वियसली आता नहीं था, पर वो मिरर की हेल्प से आंसर दे देती है। इम्प्रेस होकर चैड उसे ब्लीचर्स के नीचे 3 बजे बुलाता है। वहाँ carlos जो कि डॉग से डरता था उसे देखकर भागने लगता है और डॉग उसके पीछे, पर बेन उसकी दोस्ती उस डॉग से करवा देता है और carlos का डॉग का लेकर डर खत्म हो जाता है। वहाँ चैड और evie मिलते हैं। evie अपनी बेवकूफ़ी में उसे अपना मिरर के बारे में बता देती है, पर चैड ऐसे रिएक्ट करता है कि उसे कुछ समझ में ही नहीं आया और वो चालाकी से अपना सारा होमवर्क evie को करने का कह देता है। डॉम में mal, evie, ऑड्रे बात कर रही होती हैं कि मुलान की बेटी लॉनी वहां आ जाती है और अपने बाल चेंज करवाना चाहती थी, बदले में वो $50 भी देती है और mal उसके बालों को चेंज कर देती है और लॉनी बहुत खुश हो जाती है। evie वहां पे ड्रेस डिज़ाइन कर रही होती है जो कि सिलाई कढ़ाई में बहुत अच्छी थी। jay आ जाता है जो कि अब टीम में था और वहाँ ये भी पता चलता है कि बेन की कोरोनेशन पर फेरी गॉड मदर उसे अपनी वॉन्ड से ब्लेसिंग देगी और वहाँ आने का सभी को इनविटेशन भी होता है। mal फ्रंट रो में बैठना चाहती थी ताकि वॉन्ड चुरा सके, पर बेन बताता है कि फ्रंट रो में सिर्फ फैमिली और गर्लफ्रेंड ही होती है। mal को आइडिया आ जाता है और वो डिसाइड करती है कि वो लव स्पेल से उसकी गर्लफ्रेंड बन जाएगी, इसलिए वो रेसिपी तैयार करती है, पर उसके लिए एक मेन इंग्रेडिएंट चाहिए था, दुख भरा इंसानी आंसू।
ये चारों कभी नहीं रोते थे, पर तभी लॉनी वहां आ जाती है कि बाकी लड़कियों को भी बालों का मेकओवर कराना है और वो केक का बैटर को टेस्ट कर लेती है और कहती है कि चोको चिप तो डाला ही नहीं तुमने। वो कहती है कि मॉम्स अपने पूरा प्यार चोको चिप के थ्रू अपने बच्चों को बताती हैं। वो चारों दुखी हो जाते हैं कि विलन्स के बच्चे होने के कारण उन्हें उनकी मॉम से उस तरह का प्यार कभी नहीं मिला जो नॉर्मल बच्चों को मिलता है। ये सुनकर लॉनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं, पर mal फटाक से उस आंसू को लेकर बैटर में डाल देती है और कुकीज़ तैयार करती है। अगले दिन mal सबके हेयर बदल चुकी होती है। सब उसे देखकर बहुत खुश होते हैं। jay को भी सब लड़कियां पसंद करती थीं और उसे यहाँ रहना भी अब पसंद आने लगता है, पर ऑड्रे को ये बात पसंद नहीं आती। उसे लगता है कि सब सुंदर दिखने लगेंगी तो उसकी वैल्यू नहीं रह जाएगी। mal बातों में फंसाकर बेन को कुकी खिला देती है और उस पर स्पेल हो जाता है। मैच होता है और jay, carlos और बेन के बेस्ट परफॉर्मेंस से वो मैच जीत जाते हैं। पर बेन माइक ले लेता है और सबके सामने कह देता है कि उसे mal से प्यार है। इस बात से ऑड्रे को बहुत गुस्सा आता है और वो चैट को अपना बॉयफ्रेंड बोलकर उसे किस कर लेती है, जिस पर बेन mal को कहता है कि क्या वो उसके साथ कोरोनेशन पर चलेगी। ऑब्वियसली mal यस कह देती है, पर यह सब evie को पसंद नहीं आता, वो चैट को पसंद करती थी। पर नेक्स्ट डे evie अपना मिरर ढूंढ रही होती है और वो उसे नहीं मिलता क्योंकि वो टीचर के पास होता है। चैड ने टीचर को सब कुछ बता दिया था और टीचर ये भी कहता है कि वो evie को एक्सपेल करा देगा, पर डग उसके सपोर्ट में आगे आता है, जिस पर टीचर कहता है कि अगर evie ने टेस्ट पास कर लिया तो वो उसे उसके मिरर को वापस कर देगा। और evie बिना चीटिंग के टेस्ट पास कर लेती है क्योंकि वो एक्चुअली में इंटेलिजेंट थी। सिर्फ अपनी माँ को इम्प्रेस करने के लिए वो स्टूपिड बन के घर के कामकाज और सिलाई कढ़ाई करती थी। वो डग से बहुत खुश होती है और दोनों साथ में पढ़ने और घूमने की बात कर रहे होते हैं कि तभी वहाँ mal आ जाती है और कहती है कि बेन ने उसे डेट के लिए कहा है। evie उसे रेडी करती है, जहाँ वो बात करते हैं कि कैसे वो अपनी मॉम से डरते हैं और बस उन्हें प्राउड फील कराने के लिए सब काम करते रहते हैं। बेन mal को डेट पर ले जाता है, जहां बेन उसे कहता है कि सिर्फ क्राउन से कोई किंग नहीं बनता, जैसे आप किसके बच्चे हो ऑटोमेटिकली आप वैसे ही नहीं बन जाओगे, आपके पास चॉइस होता है कि आप कैसे बनना चाहते हो। उसके बाद बेन स्विमिंग के लिए पानी में चला जाता है। mal को स्विमिंग नहीं आती थी क्योंकि बैरियर होने के कारण उन्हें कभी ऑप्शन ही नहीं मिला कि वो लोग स्विमिंग सीखें, इसलिए वो मना कर देती है। mal को सच में बेन पसंद आने लगता है और वो विश करती है कि कुकी का असर खत्म होने के बाद भी वो उसे पसंद करता रहे। पर बेन अचानक कहीं गायब हो जाता है। mal उसे ढूंढने पानी में चली जाती है और डूबने लगती है, पर बेन उसे बचा लाता है। वापस आकर सब फिर से वॉन्ड चुराने का प्लान कर रहे होते हैं, पर इस बार मन किसी का भी नहीं होता। यहाँ तक कि mal अपने लव स्पेल को खत्म करने के लिए न्यू एंटी लव स्पेल से नई डिश बनाना चाहती थी। अगले दिन पार्टी शुरू होती है। बेन mal को अपनी गर्लफ्रेंड के रूप में पेरेंट्स से मिलाता है, जो सभी शॉक हो जाते हैं। वहाँ ऑड्रे की ग्रैनी यानी स्लीपिंग ब्यूटी की माँ mal से मिलती है, पर ऑड्रे आकर कहती है कि उसे mal से बात नहीं करनी चाहिए। और फिर क्वीन लिया को याद आ जाता है कि ये maleficent सी दिखती है और वो उसे maleficent से कंफ्यूज भी करती है, पर बेन आकर कहता है कि वो mal है।
और सबको एक चांस दिया जाना चाहिए। पर लिया को ये बात पसंद नहीं आती कि ऐसे लोगों के आसपास भी क्यों रहा जाए, उन विलन्स के कारण सबको कितनी तकलीफ हुई। और फिर चैड आके आकर उन चारों की बेइज्जती करता है, जिस कारण गुस्सा होकर evie उसे बेहोश करने का स्प्रे कर देती है। पूरा केओस हो जाता है और वो चारों वहां से चले जाते हैं और सबका जिम्मेवार ब्यूटी और बीस्ट बेन को ठहराते हैं। चारों अकेले बैठे होते हैं। बेन उनसे बात करने आता है पर कुछ ज्यादा नहीं कह पाता। डग बात करना चाहता था पर चैड उसे बात नहीं करने देता। गुस्सा तब आता है जब जेन भी मेल का मजाक बनाती है कि बेन उसे कभी क्वीन नहीं बनाएगा, इसलिए मेल उसके हेयर पहले जैसा बना देती है और अब एक बार फिर उसे अपना इनिशियल प्लान वॉन्ड को चुराना इंपॉर्टेंट लगने लगता है। कोरोनेशन डे आता है जिसका लाइव टेलीकास्ट maleficent और बाकी लोग देख रहे होते हैं। मेल बेन के साथ होती है। मेल उसे कपकेक दे देती है ये कह के कि वो उसे बाद में एनर्जी की जब जरूरत है तब खा ले, पर बेन उसी टाइम उसे खा लेता है। मेल उसे रोकती है पर बेन उसे खा जाता है। शॉक्ड मेल पूछती है कि क्या उसे अब भी मेल के लिए फीलिंग है, वो नॉर्मल फील कर रहा है। तो बेन कहता है कि एंटी लव स्पेल का काम करने में थोड़ा टाइम तो लगेगा। वो जानता था कि मेल ने उसे पहले लव पोशन वाली कुकी दी थी और वो फर्स्ट डेट के दिन से ये जानता था। उसने एन्चेंटेड लेक में जब डुबकी लगाई तो सारे स्पेल वहां पे टूट गए थे। मेल पूछती है कि तो क्या वो अब तक फेक कर रहा था, तो बेन उसे रिंग पहनाता है और उसके हाथों पर किस करके कहता है कि उसकी फीलिंग हमेशा से उसके लिए रियल थी। मेल को समझ नहीं आता कि वो खुश हो या नहीं। अनाउंसमेंट होती है कि उसने evie का डिजाइन गाउन पहना है और ये सुनकर मेल और evie दोनों बहुत खुश होती हैं। वहाँ बेन के पेरेंट्स जो इसके स्केप्टिकल थे, बेन के कहने पर कि ये इजी नहीं होने के बावजूद सही का साथ देना ही किंग का काम है, उसके पेरेंट्स खुश हो जाते हैं। कोरोनेशन शुरू हो जाता है। वॉन्ड भी वहाँ ही होती है। फेरी गॉड मदर आती है और बेन को क्राउन पहनाती है। मेल भी वहाँ होती है। वॉन्ड का केस खोला जाता है। बेन को कसम खिलाई जाती है कि उसकी क्या ड्यूटीज है और फेरी गॉड मदर उसे ब्लेस करने को ही थी कि वॉन्ड छीन ली जाती है, जिससे स्पेल निकलता है और आइलैंड पर पड़ता है। बैरियर टूट जाता है। maleficent वहां से निकल जाती है, पर वॉन्ड मेल या उसके साथियों ने नहीं, जेन ने छीना था। वो खूबसूरत बनना चाहती थी लेकिन वो वॉन्ड को संभाल नहीं पा रही होती। वो Jaadu भी करती है पर Jaadu का कुछ असर नहीं होता और फिर मेल उससे वो वॉन्ड छीन लेती है। बाकी तीनों भी आ जाते हैं। jay कहता है कि अब रिवेंज का टाइम है। मेल कहती है कि उनके पेरेंट्स ऐसा चाहते हैं, पर बेन याद दिलाता है कि वो पेरेंट्स की चॉइस थी, अब टाइम है कि ये चारों अपनी चॉइस बनाए। मेल को अच्छा इंसान बनना था। बेन कहता है कि उसका दिल जानता है कि वो अच्छी है। मेल कहती है कि उसका दिल भी यही कहता है और ये भी कि वो अपने पेरेंट्स की तरह नहीं, उन्हें उन चीज़ों से खुशी नहीं मिलती जिससे उसके पेरेंट्स को खुशी मिलती है, बल्कि दूसरी चीज़ों से मिलती है, स्कूल जाने से मिलती है। मेल को बेन के साथ मिलती है। सभी को अच्छाई चूज करना था पर carlos को अपनी मॉम से डर लगता था, पर बेन कहता है कि वो यहाँ नहीं आ सकते क्योंकि वो बैरियर के थ्रू उधर ही रहेंगे। चारों गुड साइड को चूज कर लेते हैं, पर तभी maleficent वहाँ पहुंच जाती है। मेल वॉन्ड को फेरी गॉड मदर को दे देती है जो स्पेल करने को ही थी, पर maleficent उसके पहले ही उसे और सबको फ्रीज कर देती है। वो सबसे पहले मेल के हाथ से रिंग ले लेती है।
mal उसे समझाती है कि लव और काइंडनेस अच्छी होती है, पर maleficent को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता, इसलिए mal स्पेल से वॉन्ड को कमांड दे देती है और वॉन्ड उसके हाथ में आ जाता है। गुस्से में maleficent खुद को ड्रैगन में बदल लेती है और jay को मारने आगे बढ़ती है, पर evie मिरर से ब्राइट लाइट करके उसकी आंखों पर फेंकती है और mal आगे आ जाती है और अपने पावर से maleficent को हरा देती है और maleficent एक छोटे से रेप्टाइल में बदल जाती है। mal फेरी गॉड मदर को वॉन्ड वापस दे देती है और वो mal को रिंग, और सब लोग स्पेल से फ्री हो जाते हैं। सब लोग उन चारों को एक्सेप्ट कर लेते हैं। mal फेरी गॉड मदर को भी जेन को माफ करने का कहती है कि उसने ही उसके दिमाग में ऐसी बातें भरी थी, और सब खुशी से पार्टी करने लगते हैं। और यहाँ ही फर्स्ट मूवी खत्म होती है। आपको ये मूवी कैसे लगी मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं जल्दी ही इसके सेकंड पार्ट के साथ वापस आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।